हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। प्यारे दर्शकों, क्या आज सूर्य ग्रहण लग रहा है? लग रहा है तो कितने बजे लगेगा, पूरी जानकारी बताएंगे। तारीख और सूतक का सही समय क्या है, तो कितने ग्रहण लगने जा रहे हैं और कब कब लगेंगे ग्रहण, पूरी जानकारी वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि यह जानकारी सभी को मिल सके। तो ज्योतिष शास्त्र में सूर्य एवं चंद्र ग्रहण का विशेष महत्व है। इस दौरान शुभ कार्य और पूजा पाठ करने की मनाही होती है। लापरवाही बरतने या करने से शारीरिक और मानसिक सेहत पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। ज्योतिषियों की माने तो ग्रहण के दौरान राहु का नकारात्मक प्रभाव पृथ्वी पर बढ़ जाता है। आइए जानते हैं साल 2024 में लगने वाले सूर्य और चंद्र ग्रहण के बारे में विस्तार से जानते हैं। तो सबसे पहले लगेगा चंद्र ग्रहण। तो 2024 में साल का पहला चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, जो कि 25 मार्च को लगेगा। हालांकि भारत में यह ग्रहण नहीं दिखाई देगा, अतः भारत में सूतक काल मान नहीं होगा। इस दिन चंद्र ग्रहण चार घंटे छत्तीस मिनट का रहेगा। चंद्र ग्रहण का समय प्रातःकाल दस बजकर चौबीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर एक मिनट तक रहने वाला है। अब जान लेते हैं साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण। तो ज्योतिषियों की माने तो साल 2024 का दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को लगने वाला है। भारत में यह दिखाई नहीं देगा, अतः सूतक काल मान्य नहीं होगा। इस दिन चंद्र ग्रहण चार घंटे चार मिनट का रहेगा। चंद्र ग्रहण का प्रातःकाल छः बजकर बारह मिनट से लेकर दस बजकर सत्तर मिनट तक है। बात करते हैं 2024 का पहला सूर्य ग्रहण कब है। आपको बता दें साल 2024 का सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को लगेगा। हालांकि भारत में यह ग्रहण नहीं दिखाई देगा, अतः सूतक काल यहाँ पर भी मान्य नहीं होगा। इसके बावजूद ग्रहण काल के दौरान शास्त्र नियमों का पालन जरूर करना होगा। साल 2024 का दूसरा सूर्य ग्रहण कब लगेगा? आपको बता दें साल का दूसरा सूर्य ग्रहण 2 अक्टूबर को लगने वाला है। भारत में यह नहीं दिखाई देगा, इसके लिए सूतक काल मान्य नहीं होगा।